नमस्कार स्वागते आप सभी का न्यूस 21 में और आपको बता दें इस वक्त की बड़ी खबर डॉक्टर की लापरवाही एक मासूम पर भारी पड़ी है मध्यप्रदेश से एक खबर आ रही है जहां मध्यप्रदेश के उमरिया जिले से दिल धला देने वाला मामला सामने आया है जहां सरकारी एस्पताल के डॉक्टर की लापरवाही की वज़े से एक मासूम की जान चली गए दरसल आज सुभा तकरीबन 6 बजे ग्राम रहता गुलगुलती निवासी खेशलाल अपने 7 साल के मासूम बेटे रावेंद्र प्रकाश को उल्टी होने की वज़ह से एलाज के लिए पाली सामुदाइक स्वास्तिकेंद्र आये थे और जहां चार से पाच घंटे अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराकर डॉक्टर्स को बुलाने की मांग मौजूदा स्टाफ के करते रहे लेकिन डूटी डॉक्टर नहीं आये लिहाजा इलाज और डॉक्टर के अभाव में 7 साल के मासूम आदिवासी ने दम तोर दिया उक्त घटना का दिल को जगजूर देने वाला दृष्ष आप टीवी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं किस प्रकार से सहाए मा अपने बच्चे को खो देने के बाद चीक पुकार कर रही है और रोते हुए अपने साथ हुयाब पीती बया कर रही है हर इंसान का दिल पसीद जाएगा लेकिन पाली सामुदा एक स्वास्त केंद्र में पदस्त ड्यूटी डॉक्टर ने ना तो अपना कर्तव्य निभाया ठीक से और नहीं उनकी इंसानियत ने उनको अपने कर्तव्य का बोध कराया इस खबर पर जादा जानकारी देने के लिए उम्रिया से राहुल सीतलानी हमारे साथ जोग चुके हैं राहुल क्या कुछ पूरा मामला है पहले तो ये बता दे जी माडम आपको बता दूँ दक्तर की बड़ी लापरवाई से स्टाथ वर्प कर मासुम आदिवासे बच्चे की होगे मौत जर्पर पूरा मामला हमाडम कुमर्या जिलर के नर्वोजाबाद गिराम रहता गुलगुली का जर्पर पूरा मासुम बेटे की उल्टिक दस्ट की होने के वज़े से कवेट का भी ज्यादा खराब हो जई जिसको पाली स्ट लाया गया था जहां पर दॉक्तर को दॉक्तर की उपस्टिगना होने पर जान चलिके जिनम तो राहुल यह जो पूरी लापरवाही सामने आई है इस पे डॉक्तर स्ट डूटी पे नहीं थे क्या कुछ सामने आपा है इस बारे में क्या कुछ अपडेट अप्डेट तो परिवार जनों का क्या कुछ कहना है क्या कुछ मांगे क्यूंकि देखिए लापरवाही बहुत बड़ी सामने आई जहां पर एक बच्चे की मौत हो गई है ठीक है राहूल आपसे लगातार इस खबर पर अपडेट लेते रहेंगे लेकिन ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जो मध्यप्रदेश के उम्रिया से है जहां डॉक्टर की लापरवाही एक मासूम पर भारी पड़ी और इलाज ना मिलने पर क्योंकि ड्यूटी पर डॉ बुलते गए कि आ रहे हैं डॉक्टर आ रहे हैं डॉक्टर आ रहें लेकिन नहीं आये और उस वज़े से मासूम की मौट होगी